Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो वस्त्रों के बाद आज हमारा चैप्टर है राजस्थान के आभूषण। आभूषण जो है वह भी आपको कई आभूषण मिलेंगे जो कि आपने पहली बार सुनेंगे, ठीक है। तो आभूषण जो है उसका भी कोई अंत नहीं है। आभूषण जो है अगर देखेंगे आप 200-250 से भी ज्यादा आभूषण जो है वो राजस्थान में पहने जाते हैं। और यहाँ पर स्त्रियां ही नहीं बल्कि पुरुष जो है वह भी आभूषण धारण करते हैं। तो यहाँ पुरुषों के यदि आप देखेंगे तो कान में मुरकिया पहनेंगे, लौंग पहनेंगे, ठीक है। हाथों में यहाँ तक कि बाजूबंद, कड़ा, उंगलियों में जो है अंगूठियां, बीठियां, मुंदड़ी जो है वो पहनते हैं। यहाँ का रिवाज है। लेकिन वर्तमान में पुरुषों का तो काफी कम हो गया है, लेकिन अभी भी ग्रामीण क्षेत्रों में यदि चले जाएं तो वहां पर अब भी आभूषण जो है पुरुष पहनते हैं। तो स्त्रियां जो हैं, चाहे गांव हो शहर हो, स्त्रियां तो आभूषण पहनती ही हैं। और विवाह जो है, अगर ऐसा मौका है, विवाह के अवसर पर कौन स्त्री है जो कि आभूषण पहनना पसंद नहीं करती है। तो भर भर के आभूषण जो है वो पहनने का रिवाज यहाँ पर है। गांव की यदि बात करें तो वहां पर महिलाएं जो हैं वो सर पर बोर बोरला जो है वह 24 घंटे लगाकर रखती हैं, क्योंकि उनके कल्चर में ये चीज आती है कि उन्हें ये चीज पहननी ही है, ठीक है। शहरों में तो काफी कम है, शहरों में नहीं पहना जाता है, लेकिन गांव में अभी भी हमेशा पहने रखती हैं। तो देखिए, सुंदर दिखना जो है वो प्रत्येक मनुष्य की जो है वो चाह होती है, हर कोई जो है वो सुंदर दिखना चाहता है। तो पुरुषों की अपेक्षा यदि स्त्रियों की बात करें तो स्त्रियां तो कुछ ज्यादा ही चाहती हैं खुद को सुंदर दिखाना, क्योंकि कपड़े जो हैं वह उन्होंने बहुत अच्छे पहन लिए होते हैं, तो उसके ऊपर जो है उनको उसी तरीके का मैचिंग का जो है हार हो गया, कानों में कुंडल जो हो गए, वो उसी तरीके के चाहिए होते हैं, ठीक है। जहां पर हम देखें कि प्राचीन काल की अगर बात करें तो प्राचीन काल से ही आभूषण जो है उसके प्रयोग के प्रमाण मिलते हैं। हमने कालीबंगा पढ़ा था, आहड़ सभ्यता पढ़ी थी, तो तब भी जो स्त्रियां थी वह भी सजती थी, ठीक है। सजावट जो है वह अपने सजाने के लिए अपने आप को क्या करती थी, आभूषण पहनती थी। तो उस वक्त जो है मिट्टी या बहुत ज्यादा चमकदार पत्थर के आभूषण जो है वह पहने जाते थे, ठीक है। कुछ समय बीतता है तो क्या होता है कि स्त्रियां जो हैं वो हाथों में चूड़ियां, कड़े, पैरों में खड़वे, गले में लटकन, ये हार जो है वो पहनने लगती हैं, जो कि पहले किसके बन रहे थे, मिट्टी और बहुत ज्यादा कीमती जो पत्थर थे उनके बन रहे थे। अब वो सोने, चांदी, मोती और भी जो रत्न है उनसे बनने लगे, ठीक है। और जो यहाँ तक कि जो अमीर स्त्रियां थी वो तो ये धारण कर लेती थी। अब बात करें यदि निर्धन स्त्रियों की, गरीब महिलाओं की, तो वो भी कुछ कम नहीं, तो वो भी अपने ऊपर जो है वो कांसा, पीतल, तांबा, ठीक है, सीप, मूँगे के जो गहने हैं वो खुद जो है पहनती थी, खुद को जो है सजाती थी, ठीक है। हाथी दांत से जो बने आभूषण होते थे वो भी प्रयोग में लेती थी, ठीक है, ताकि हम और भी ज्यादा सुंदर दिख सकें। तो जैसे जैसे समय बीतता गया तो आभूषणों की बनावट में परिवर्तन तो आएगा ही। तो अब उसके बाद जो है बाजूबंद, कंगन, हार, कुंडल, इनकी बनावट में अंतर आया, ठीक है। अब और भी ज्यादा अच्छे तरीके से ये पहने जाने लगे। तो वहीं पर आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान के प्रमुख आभूषण कि कौन सा आभूषण जो है वो कहाँ पर धारण किया जाता है। तो सबसे पहले है सिर के आभूषण। तो सिर के आभूषण पुरुष जो है वह सिर पर मुकुट धारण करते हैं, ठीक है। वहीं यहाँ पर आभूषणों से संबंधित यदि प्रश्न आता है एग्जाम में तो हमेशा महिलाओं के ही आभूषण पूछे गए हैं। महिलाएँ देखिए सिर पर क्या धारण करती हैं, मेमंद पहनती हैं, सीस फूल, बोरला, टीका, सांकली, रखड़ी, मोली, सुरमांग, दामिनी, टीड़ी भलको, ताबित, फीड़ी, मांग टीका, बोर टिकड़ा, ठीक है। ये सभी जो है सिर के ऊपर या मस्तक के ऊपर जो है पहने जाने वाले आभूषण हैं। ये आपको सभी ध्यान में रखने हैं। कोई भी ट्रिक बनाइए, चाहे इनको बार-बार पढ़िए, एक-एक लिख-लिख कर देखिए, इनको आपको याद ही करने पड़ेंगे। जैसे कि कुछ आभूषण तो ऐसे होते हैं सामान्य नाम ही होते हैं, जैसे शीश फूल तो सिर के ऊपर ही पहना जाएगा, बोर और बोरला ये तो हमेशा याद ही रहता है कि सर पर ही पहना जाता है, टीका सर पर ही पहना जाएगा, रखड़ी ये भी सर पर पहनी जाती है, सुर मांग तो मांग कहाँ होती है, सर पर ही होती है, तो सुर मांग ये भी सर पर पहना जाने वाला आभूषण है। नेक्स्ट देखिए मांग टीका जो है वह भी कहाँ पहना जाएगा, सर पर पहना जाएगा। तो यहाँ पर मेमंद और सांकली, मोली, दामनी, टीड़ी भलको, ताबित, फीणी, ठीक है, और टिकड़ा। तो ये जो अन्य नाम है ये आप याद रखेंगे। ये कहाँ पहने जाते हैं, सिर के आभूषण है, ठीक है, सिर पर पहने जाते हैं। नेक्स्ट देखिए नाक के आभूषण। देखिए ऐसा नहीं है कि जितने यहाँ पर आभूषण मैंने लिख दिए केवल यही सर पर पहने जाते हैं, और भी बहुत सारे आभूषण होते हैं जो सर पर पहने जाते हैं। तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि यदि राजस्थान की art and culture की बात करते हैं तो इसका तो कोई अंत ही नहीं है, लेकिन आपके यहाँ से एग्जाम में जो है वो क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। अक्सर जो है यहीं से पूछा गया है, क्योंकि जो पहले के क्वेश्चन paper हैं वही मैंने ये चीज नोट की है कि इनसे बाहर जो है वो नहीं पूछा गया है।
नेक्स्ट देखिए, नाक के आभूषण। नाक के आभूषण में देखिए, चोप, नथ, लौंग, लटकन, चूनी, कांटा, बारी, बलनी, भोगली, बेसर और भंवरकड़ी। जिसमें आपने देखिए नथ तो पढ़ा है, लौंग जो है यह भी पढ़ा है, नाक का ही आभूषण है, लटकन लटकन देखिए कान में भी पहनी जाती है और नाक में भी पहनी जाती है, ठीक है। उसके बाद देखिए कांटा है, कांटा भी नाक का ही है, बारी, ठीक है। तो ये जो नाम है जो आपने सुन रखे हैं तो उनको तो आप साइड में रखना और जो नहीं आते हैं उनको आप लेकर चलना। अब देखिए आभूषणों में और भी कंफ्यूजन पैदा कर देता है एग्जामिनर, वो क्या कि ये देखिए ये है चोप, ठीक है। चोप जो है नाक का आभूषण है। यदि इस चोप में यहाँ पर बिंदी लगा दूँ ये बन जाएगा चोंप, ठीक है। और जो चोंप है वह कहाँ पर, दांतों में, दांतों में भी पहना जाने वाला आभूषण है, ठीक है। वो क्या था, चोप, और ये क्या है, चोंप, ठीक है। बिंदी लगते ही चौंप बन गया तो ये किसका आभूषण हो गया, ये हो गया दांत का आभूषण, ठीक है। जो स्त्रियां होती थी वो अपने दांतों के बीच में सोने की कील जड़वाती थी तो उसे चौंप या चूप कहा जाता था, ठीक है। तो आज भी कई लोग हैं जो ये दांतों में जड़वाते हैं। तो यहाँ हम नाक का आभूषण पढ़ रहे हैं तो नाक के आभूषण में आप विशेष ध्यान दें कि चौंप जो है वो नाक का आभूषण है और जो चौंप है या चूप है, जो बिंदी लग जाए तो वो किसका बन जाएगा, वो बन जाएगा दांतों का आभूषण, ठीक है। लटकन जो है उसमें भी कंफ्यूजन हो सकता है। लटकन नाक में भी पहना जा रहा है और कहाँ पर पहना जा रहा है, कान में भी पहना जा रहा है, ठीक है। तो ये याद रखें, चौंप, नथ, लौंग, लटकन, चुनी, कांटा, बारी, बलनी, भोगली, बेसर और भंवरकड़ी। नेक्स्ट देखिए कान के आभूषण, कर्णफूल, सुरलिया, पीपल पत्ता, लटकन, देखिए आ गया ना लटकन, ओंगनिया, बाली, टॉप्स, झुमका, जमेला, बारेट, पत्ती और मोरफवर। तो यहाँ पर कर्णफूल, इसको याद करने में कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। लटकन को भी कोई भी परेशानी नहीं होगी। बाली जो है, बाली को आप सुनते ही हैं, बाली कान में पहनी जाती है, टॉप्स है, झुमका है, तो ये तो आपने सुने होते हैं, ठीक है। सुरलिया, सुरलिया जो है वो क्या किया जाएगा, सुना ही जाएगा, सुरीली आवाज सुनी ही जाती है, तो ये भी कान का आभूषण हो गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए पीपल पत्ता, ओगनिया, जमेला, बारेट पत्ती और मोरफवर। तो ये जो चार पांच नाम है बस ये याद रखने पड़ेंगे आपको, ठीक है। अब ये तो आपको याद ही करने पड़ेंगे, इसका कोई भी तरीका नहीं है। आप चाहे तो ट्रिक बनाइए या आप इनको बार-बार लिखिए, कैसे भी करिए, ये आपको याद ही करने पड़ेंगे।
उसके बाद देखिए गले के आभूषण। तो गले में देखिए कौन कौन सा आभूषण जो है वह पहना जाता है। मांदलिया, कंठी, हांसली, तिमड़िया, थमणियो, चंद्रहार, रानीहार, कंठहार, जंजीर, थैलियो, चौकी, पंचलड़ी, रामनामी, हालरो, आड़, तुलसी, बजट्टी, पोत पोत, हाकर, ठुस्सी, मुठिया, निबोरी, जुगावली, चंपाकली और सरी। ठीक है? तो यहाँ पर जो चंद्रहार है, रानी हार है, कंठहार है, जंजीर है और कंठी यानी कंठ यानी गला तो कंठी पहनी जाती है, हांसली, ठीक है? तो कुछ नाम ऐसे होते हैं जो कि आपने सुने हैं, लेकिन ध्यान रखिए एग्जामिनर जो है वो बहुत ज़्यादा चालाक होता है, वो ऐसे आसान नाम जो है वो कभी नहीं पूछता है। कैसे पूछेगा? पूछेगा तिमड़िया जो है वह कहाँ का आभूषण है? कान का, गले का, नाक का तो याद रखना गले का आभूषण है, ठीक है? नेक्स्ट देखिए, बाजू के आभूषण। बाजू के आभूषण हैं टड्डा, बाजूबंद, चुड़ला, हारपान, नवरत्न और बट्टा। तो ध्यान में रखिएगा कि जो कलाई के ऊपर जो आभूषण पहना जाता है यानी बाजू, वहाँ पर क्या पहना जाता है? टड्डा, बाजूबंद, चुड़ला, हारपान, नवरत्न और बट्टा। नेक्स्ट देखिए कलाई के आभूषण। बाजू का आभूषण अलग है और कलाई का आभूषण अलग है। कलाई यानी जहाँ पर चूड़ी पहनी जाती है, ठीक है? चूड़िया, चूड़ा, चूड़ियाँ, चूड़ा, हथफूल, मोकड़ी, गोखरू, गजरा, बंगड़ी और कातरिया। तो कातरिया कातरिया तो कांच की चूड़ी को ही बोलते हैं और मोकड़ी जो है वो लाख की चूड़ी जो होती है उसको बोलते हैं, ठीक है? पूछा गया है एग्ज़ाम में मोकड़ी जो है वह किसको कहते हैं? मोकड़ी जो है लाख की चूड़ी को कहा जाता है और वहीं पर कांतरिया जो है वो कांच की चूड़ी होती है। कहाँ पहनी जाती है मोकड़ी और कातरिया? कलाई पर। गोखरू है, गजरा है, बंगड़ी। बंगड़ी भी कहाँ पहनी जाती है? तो राजपूती जो आभूषण है उसमें बंगड़ी जो है वह विशेष तौर पर पहनी ही जाती है। शादी ब्याह आप देखेंगे तो वहाँ देखेंगे कलाई में बंगड़ी और और चूड़ा जो है वह पहना ही जाता है, ठीक है। हथफूल यह भी कहाँ पहना जाता है? कलाई में, ठीक है। चूड़ियाँ, चूड़ा, हथफूल, मोकड़ी, गोखरू, गजरा, बंगड़ी और कातरिया। नेक्स्ट देखिए अंगुली के आभूषण। तो अंगुली में छल्ला पहना जाता है, मूंदड़ी पहनी जाती है, अंगूठी पहनी जाती है, बीटी, दामड़ा, अरसी और हथपान। तो इस दामड़ा से आपको याद आया होगा, हमने जब वस्त्र देखे थे वहाँ देखा था हमने दामणी। दामणी क्या था? एक चुनरी थी, ठीक है। तो वहाँ क्या था? दामणी। ये क्या है? दामड़ा, ठीक है। तो अंगुली में पहना जाने वाला आभूषण है दामड़ा।
नेक्स्ट देखें, कमर के आभूषण। कमर में तगड़ी पहनी जाती है, कर्णधनी पहनी जाती है, कणकती पहनी जाती है, जंजीर पहनी जाती है और कंदोरा पहना जाता है, ठीक है? याद रखना है आपको, जंजीर गले में भी पहनी जाती है और जंजीर ये कमर का आभूषण भी है, जंजीर। तो जो भी दो आभूषण के नाम जो एक जैसे हैं वो आप विशेष तौर पर याद रखेंगे, ठीक है? नेक्स्ट देखें, पैर का आभूषण। पैर में कड़ा, पायजेब, लंगर, नुपुर, झांझर, नेवरी, लच्छा, टोड़ा, आंवला, टांका, जोड़ और हिरनामैन। ये कहाँ का आभूषण है? ये पैर का आभूषण है, ठीक है। झांझरिया जो है या झांझरिया जो है और पेंजड़ी, वो भी पैर का ही आभूषण होता है, पैर में पहना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, पैर की अंगुली के आभूषण। तो अक्सर आपने जो बिछुए होते हैं वही आपने ध्यान में रखे होंगे कि पैर की अंगुली जो होती है उसमें बिछिया तो पहना ही जाता है, इसके अलावा गौर, पगवान और फोलरी, ये तीनों जो है यह भी पैर की जो अंगुली है उसके मुख्य आभूषण है। दांत के आभूषण रखन और चूप। तो चूप या चौंप, जो कि मैंने आपको बताया कि जो महिलाएँ होती हैं वो दांतों के बीच में सोने की जो है कील जड़वाती हैं या फिर कई जो है वो चांदी की कील भी जड़वाती हैं, ठीक है, उसे चूप कहा जाता है। तो ये रखन जो है, रखन क्या होता है? दांतों में सोने की पत्थर की खोल बनवाकर जो चढ़वाते हैं उसको रखन कहते हैं, ठीक है। सोने की पत्थर की जो खोल होती है वो चढ़वाई जाती है दांतों पर, वो रखन कहलाती है। और जो कील जड़वाई जाती है उसे चूप या चौंप कहा जाता है। नोट में देखिए मैंने लिखा है, जो कलाई में पहना जा रहा था मोकड़ी, लाख से बनी हुई चूड़ी और कातरिया यानी कांच की चूड़ी, ठीक है। तो ये सभी आप ध्यान में रखेंगे। तो हमने क्या क्या पढ़ लिया है? हमने सर के आभूषण पढ़ लिए हैं, जिसमें हमने बोर, बोरला, टीका, सीसफूल, मेमंद, सुरमांग, दामनी, टीड़ी भलको और उसके बाद तिकड़ा, फीड़ी, ताबित, ये किसके थे? सर के, ठीक है। और नाक के हमने क्या देखा? हमने चोप है, नथ है, लौंग, लटकन, बारी हो गई, कांटा, भोगली, बेसर, भंवर कड़ी, ऐसे आप भी याद रखें जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। उसके बाद हमने जो है कान का आभूषण देखा था, जिसमें हमने लटकन देखी थी और झुमका टॉप्स देखे, कर्ण फूल, सुरलिया देखा, ओंगनिया बाली देखी, बारेट पत्ती देखी थी, ठीक है। फिर हमने गले का आभूषण देखा था। गले से संबंधित जो है पहले तो हार याद रखें, चंद्रहार, रानीहार, कंठहार, ठीक है, जंजीर हो गई, कंठी हो गई, पंचलड़ी हो गई, रामनामी हो गई, ठीक है। और हमने ठुस्सी देखी थी, निबोरी, चंपाकली और सरी, ये कहाँ के थे? गले के आभूषण। फिर हमने बाजू के आभूषण देखे, कलाई के आभूषण देखे। कलाई में तो आपको याद ही है, चूड़ा है, चूड़ियां है, मोकड़ी, कातरिया है, बंगड़ी है, गजरा है, गोखरू है, कहाँ पहनते हैं? कलाई में पहनते हैं, ठीक है ना। और बाजू में क्या पहनते हैं? बाजू में तो बाजूबंद पहनेंगे, हारपान पहनेंगे, टड्डा चुड़ला पहनेंगे। फिर हमने अंगुली के आभूषण जो है वह देखे थे, जिसमें छल्ला पहनते हैं, अंगूठी पहनते हैं उंगली में, दामड़ा पहनते हैं। दामड़ी जो है वह ओढ़नी है और दामड़ा उंगली में पहना जाने वाला आभूषण है। अरसी है, हथपान है, कमर का देखा, तगड़ी पहनते हैं, कंधनी पहनते हैं, जंजीर पहनते हैं, कंदोरा पहनते हैं, ठीक है। जंजीर गले में भी पहनी जाती है, कमर में भी पहनी जाती है। और फिर हमने पैर का जो है आभूषण देखा, पायजेब है, नुपुर है, आंवला है, और एक देखा था हमने हिरना मैन, टोड़ा हो गया, ठीक है। पैर के अंगुली के आभूषण बिछिया तो सभी जानते हैं, पगवान, गोर और फोलरी, ये तीन आप नाम याद रखें। ये याद देखिए ऐसे ही होंगे जैसे मैंने याद किए थे एक टाइम पर। कैसे इनको बार बार जो है पढ़िए। जैसे हम गाना सुनते हैं तो गाना हम एक बार सुन लेते हैं, उसी गाने को हम दूसरे दिन फिर सुनते हैं, फिर वो गाना हमें याद हो जाता है। फिर गाना मत बजाओ, हम खुद ही उस गाने को गाने लगते हैं। उसी तरीके से जो चीजें आपको नहीं याद होती हैं वो ऐसे ही याद रखिए। राजस्थान का जो art and culture है वो एक तरीके से पूरा फैक्चुअल है, आपको फैक्ट जो है वो भरपूर मात्रा में यहाँ मिलते हैं। तो इनका एक ही तरीका है, इनको बार बार पढ़िए, ठीक है। ऐसे बार बार बोलिए, पैर की अंगुली के आभूषण, बिछिया, गौर, पगवान, फोलरी, जो आपको आता है उसको सबसे फर्स्ट नंबर पर रखिए, ठीक है। तो उससे ही पता लग जाएगा कि हम किसके आभूषण जो है वो हमने पढ़े हैं, ठीक है। जो आता है उसको सबसे फर्स्ट नंबर पर रखिए। अब देखिए पुरुष के कान के आभूषण, तो महिलाएं ही नहीं, राजस्थान में तो पुरुष जो हैं वह भी अनेक तरीके के आभूषण पहनते हैं। कान के आभूषण, कान के आभूषण है देखिए, मुरकिया है, लौंग है, झाले हैं, छैलकड़ी है, ठीक है। उसके बाद हाथ के आभूषण, बाजूबंद स्त्रियां भी पहनती हैं और यहाँ पुरुष भी पहनते हैं, कड़ा भी पहनते हैं, नरमुख भी पहना जाता है, ठीक है। अंगुलियों के आभूषण की यदि बात करें तो अंगूठी है, बीठिया है और मुंदड़िया है। ये सभी पहनने का रिवाज जो है वह किसका है? पुरुषों के आभूषण है ये, ठीक है। और जो कि वर्तमान में अब कम हो गए हैं। कहाँ पर पहने जा रहे हैं अब? गांव में आप देखेंगे तो वहां पर अब भी लोग जो है, अब भी जो पुरुष जो हैं ये आभूषण पहनते हैं। तो यहाँ पर आभूषण से संबंधित जो चैप्टर है वो आपका होता है पूरा। इनको आप बार बार जो है लिख लिख कर याद करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक जो है वह पढ़ने वाले हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.